वन होम वन ट्री महाभ्यान के तहट इस बार घरों को हर्याली से गुलजार करने दुर्ग कलेक्टर ने अधिकारियों को दिये निर्देश 6 जुलाई को किया जा रहे महाभ्यान में लोगों के घरों में पौधा रोपड के लिए पौधा उपलब्ध कराने की दी जम्मेदार घरों को हर्याली से गुलजार करने का वन होम वन ट्री महाभ्यान इस साल भी 6 जुलाई को आयोजित किया जाएगा इस तरह जिले में मनाये जाने वाला हर्याली का यह सबसे बड़ा भ्यान लगतार तीसरी बार आयोजित किया जाएगा इसके तहत दुर्ग कलेक्टर डॉक इस मामले में बहुत उत्साहित है और उन्होंने पिछले दो साल से लगातार अपने घरों में पौधे रूपे हैं और उन्हें सहे जावी है जिन लोगों ने घरों में पौधे लगाए वे अब बड़े हो गये हैं गौरतलब है कि कलेक्टर ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि नगरे निकाय के सभी जोन का रहले में पौधे उपलब्द कराए जाएंगे जहां से लोग अपने लिए पौधे ले जा सकेंगे इसके साथ ही फौरेश नरसरी वन विभाग द्वारा फोन करके भी पौधे उपलब्द कराए जाने की सुवधा दी है साथी कहा कि लोगों की रूची फलदार पौधों में अधिक होती है इसके लिए फलदार पौधे अधिक संक्या में तैयार रखे जाएं और जिला पंचायत सीओ ने हर ग्राम पंचायत में पौधार उपन की प्लानिंग करने के निर्देश दिये हैं Grand ACN News के लिए दुरुख से नसीम फारुकी की रिपोर्ट